प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी और कांग्रेस महासचिव प्रियंका गांधी दोनों madhya pradesh के दौरे पर हैं। पीएम मोदी जबलपुर पहुँच रहे हैं, जहाँ वो रानी दुर्गावती की स्मारक की आधारशिला रखेंगे और जनसभा को भी संबोधित करेंगे। प्रधानमंत्री का जबलपुर दौरा कई मायनों में महत्वपूर्ण है। दरअसल जबलपुर madhya pradesh के महाकौशल इलाके में आता है। महाकौशल का केंद्र जबलपुर माना जाता है। ऐसे में जबलपुर में रानी दुर्गावती स्मारक की आधारशिला रखा जाना ऐतिहासिक के साथ साथ राजनीतिक दृष्टि से भी महत्वपूर्ण है। दरअसल madhya pradesh के निमाड़ मालवा के साथ साथ महाकौशल वो इलाका है जो आदिवासी बहुल है। महाकौशल में कुल 38 विधानसभा की सीटें हैं, जिनमें से 2018 में कांग्रेस को 24 और बीजेपी को 13 सीटें मिली थी। इस इलाके में रिजर्व आदिवासी सीटें 13 हैं। यही कारण है कि महाकौशल में लगातार दिग्गज नेताओं के दौरे हो रहे हैं। वहीं कांग्रेस महासचिव प्रियंका गांधी धार जिले के मोहनखेड़ा में हैं। प्रियंका गांधी मोहनखेड़ा में सभा को संबोधित करेंगी और टंटिया भील की प्रतिमा का अनावरण भी करेंगी। दरअसल प्रियंका गांधी कांग्रेस की जन आक्रोश यात्रा के समापन पर madhya pradesh आ रही हैं। समापन के लिए madhya pradesh के धार जिले के मोहनखेड़ा को चुना गया। ये इलाका निमाड़ और मालवा दोनों से जुड़ा हुआ है। निमाड़ मालवा में विधानसभा की कुल छाछठ सीटें हैं और इनमें से कई सारी आरक्षित हैं। madhya pradesh का राजनीतिक ताना बाना कुछ ऐसा है कि सत्ता के सिंहासन पर आने के लिए निमाड़ मालवा को जीतना जरूरी है। 2018 के चुनाव में बीजेपी को छाछठ में से 29 सीटें मिली थी। वहीं एक दो निर्दलीय सीटें छोड़कर बाकी सीटों पर कांग्रेस का कब्जा रहा। यही कारण है कि कांग्रेस इस इलाके में 2018 को रिपीट करना चाहती है। इसलिए कांग्रेस महासचिव प्रियंका गांधी की सभा धार जिले में कराई जा रही है। madhya pradesh की विधानसभा की 230 सीटों में से सैंतालीस सीटें आरक्षित हैं। इन सीटों पर कौन सा दल जीत दर्ज कराता है, वही madhya pradesh की सत्ता पाता है। यही कारण है कि प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जबलपुर में गोंड रानी दुर्गावती के स्मारक की आधारशिला रख रहे हैं, तो वहीं प्रियंका गांधी आदिवासियों के रॉबिनहुड माने जाने वाले टंटिया मामा की प्रतिमा का अनावरण कर रही हैं। दरअसल प्रदेश की तकरीबन उन्यासी सीटों पर आदिवासी वोट निर्णायक होता है।